नमस्कार मैं मानसी धामने और आप देख रहे हैं सूपरफास जनादेश आपकी आवास आईए नज़र डालते शेकी कुछ ताजा तरीन खबरों की और उलास मेगब पांच स्थित मलंग बाबा दर्बार में खाजी मलंग मेले का आयोजन किया गया जहां शेजाद साई ओमिराम जी के गीत संगित के कारकरम का आयोजन भी किया गया बोल मलंग बाबा की आज मुझे बहुत अत्यंत खुशी हो रही है कि यहाँ पर 40-50 बरस से जो मलंग बाबा का मेला धामदूम से मनाया चाता है जो लोग मलंग अड़ नहीं जा सकते हैं वो यहाँ पर मलंग बाबा का दर्शन करके आशिरवाद पाते हैं और मनो कामनाय उनकी पूरी होती है यह समझें मलंग बाबा का एक दूसरा रूप है जो यहाँ पर लोगों को हमाले दादा जीवत राम जी जो अभी इस दुनिया में नहीं है लेकिन वो लोग इतना अच्छा चीज इस पांच नमबर को देखे गए हैं इतनी भी परशंसा की जाए उतनी बहुत कम है मैं आज यहाँ पर आया हूँ और हरवर शाता हूँ और हरदम आते रहूँगा मलंग बाबा कड़े के सब की इच्छाएं पूरी हो और सब सौस्त रहें और उलास नगर सुन्दू नगर खुश रहें खुश आ रहें गरीब है सब गरीब बंदे आया हैं बाबा से मांगने के लिए और दर्बार पे आना भी चाहिए तो बिखारी बन के आना चाहिए और सब बिखारी बन के आया है और शेंचा ऐसे पी रहें सबको माला माल कर देंगे इसा बक्तों का मानना है सबको इसी के साथ साथ सुनील डूसेजा द्वारा भी मलंग बाबा मेले का आयोजन किया गया और आज के जिर्व क्या के ना चाहेंगे आज का मेला आपने कैसी मना श्री मलंग बाबा का मेला जो लोग उपर नहीं जा सकते हैं उनकी यहीं मुरादे पूरी होती है यहां के दर्शन करके उनकी मुरादे पूरी होती है शेंशा यहां खुदा के सबको आश्रुवात करते हैं उनकी मुरादे पूरी करते हैं मजे शेंशा चे ही उमिद हरसा लेती है असल भी है और मैं चाहूँगा के शेंशा पूरे उलाद नगर का कल्यान करें उलाद नगर अश्र ओदे पर आवे और हमारा शेर इतना खुशाल हो जावे के सिंगापर को आगे चलके टकर देवे यही मैं चाहता हूँ के शेंशा यहां पदा रहें उलाद नगर में और उलाद नगर इतना शान बढ़ा के जाएंगे के पूरे शेर की वाओ आगी जैश्री मलंगबाद दिन्यवाद करना चाहूँगा मैं सुनिल दुसेजा जी के बड़ों का जिन्होंने उस दमाने में भी एक प्रथा अस्तापन की वहां से जो संदल की रत प्रथा हुई काफी हमारी माताएं मेने हैं जो वहां पर पहाड़ी की दुर्गम रास्ते नहीं चड़ सकते हैं इसलिए उन्होंने उलाद नगर पांच इस करेकरम का आयोजन हर साल वो पिछले 20 सालों दे रखते आ रहे हैं जिनकी भी मुरादे पूरी होते हैं यहां नहीं पहुँच पाते हैं यहां से दर्चन करने के बाद भी वो लोग हाजी मलंग बाबा वहां मलंगड बाबा पर जाते हैं इसलिए धन्यवाद फिर से एक बार पूरे दुसेजा पड़िवार का और उनकी पूरी तीम का धन्यवाद UNR Online.com की टीम की और से उलास्मगर नामक अप्लिकेशन लॉंच हो चुकी है जहां शॉपिंग, एंटर्टेंमेंट, बिस्नस डारेक्टरी, होलसेल, रीटेल, बैतरीन, डील्स, एंजियो और शेयर की कही सारी जानकारिया आप यहां ले सकते हैं तो अभी ही उलास्मगर नामक अप्लिकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिये और हमारे शेयर के साथ अप्टू डेट रही है इसी के साथ साथ शेयर के कही सारे जगाओ पर यह अप्लिकेशन की लॉंचिंग की गई आज के जमाने में आपके देखा होगा कि कम्यूनिकेशन वाटसअप से रिप्रेस हुई है तीवी के जगे यूट्यूब आ गया कॉंटाइक्स के जादा हम जगाओ यूज कर रहा है तो इन सारी चीज़ों को सोच के हम लोगोंने का अप्लिकेशन बनाई है जहां पर शॉपिंग है बिजनिस जैरिक्वी है न्यूज है एंटेटेंमेंट है अप्लिकेशन को देख सकते हो कि अहलाशनेगर कि लिए यूट्य और चा Championships घरिक हैं और चा हिए वा स्थानोड़ है में एक उज़ दाने है तो गलूज तो जो एक website में आता है आप ऐसा सब application में एक एक dedicated पेज में हर institute और college को हर organization को दिया है ये बहुत अच्छा venture है इन बच्चों का, I wish them all the best for their future and I wish they go on expanding their business the way they are doing it now all the best to them सबसे पहले तो उल्लास नगर online नाम का जो app ये विद्यार्थियों ने बनाया है उनको सबसे पहले मैं तहे दिल से हमारे सारे पत्रकार बंदों के तरब से मैं उनका अभिनंदन करता हूँ उनको शुबेच्छा दे चाहूँ आजकल सारा जमाना दोए वो ऑनलाइन का है और ऑनलाइन में हर लोग अभी देखते हैं कि घर में बैठकर टीवी पे शॉपिंग मोबाइल पे शॉपिंग तो उल्लास नगर एक बिजनेस हव है और वहाँ के बच्चों ने या वहाँ के चात्रों ने ये प्राइमरी स्टेप उठाया हुआ है और ये भौत ही अच्छी शुरुवात है मैं हम लोग इनके आगे बढ़ने के लिए तरक्की के लिए दुआ करते उनको अशिरवात देते हैं सारे पत्रकार लोग उनके साथ में हैं वो अप्लिकेशन भौत ही अच्छा है अभी शुरुवाती तोर पर है चात्र है नएने यह उनों से जो बनाया है उसमें और नई जैसे जैसे बिजनेस बढ़ता है यह उससे वो आपको डाउनलोड करिये और इससे जुडिये ताकि उल्लासनगर की कोई भी घटना हो कोई भी बिजनेस हो और किसी भी बात के लिए हम लोग इनके साथ सारा उल्लासनगर जुड सकता है लासनगर आपकेशन में हर व्यापपारी हर सदस्ता और सज्टा और सज्टी इंफर्मेशन बेग अर जेतरा मैनुफेक्चरर से बायानामान मों और खड़ीदारी करना करी अचंदा तो उननके सजी लिस्ट मिले खापना कोई नए ओपारी अचे तो पेणों सरी इंफर्मेश रहें ननके लिस्ट मेलें जेतरी मैनिफेक्चरर करें जेंगलं सरीथाउत। मनिने कंटेग्री से बिलें फिश्टी अच्यों मोबलें दिन मुबलोल ते बिजन्स ैर्यक्ट्री है। सब्स्ति मेन उख उलासन में ननौीस के यह रहें जालना से बियें कैटा फुनना दो आज मैं पंकज जामनानी और इसके ग्रूप को डेड़ सारी बदायां देता हूं इसके लिए मैं पूरी पंकज जामनानी की टीम को दन्यवाद देता हूं थाराइसिंग साहब जी की तरफ से विशे से यूए ना ऑनलाइन टीम जो है एक बहुत बड़ा काम जिन्होंने आज किया है इनकाज दर्बार साहब में केक काटा गया आज इन्होंने बहुत बड़ी काम काउट गार्टन किया है जिससे पूरे उलास नगर कोई नहीं पूरे विश्वबर को उलास नगर क्या कर रहा है कहां पहुंच रहा है संदी समाज की पूरी दुनिया की बहुत बड़ा नाले जिससे मिलने जा रहा है मैं इनको करूर करूर बदाईयां दे रहा हूँ इनकाज कर रहे है ले कि इस माधियम से एक हाल चाल पुरी दुनिया में दिया जाएगा इनको बहुत-बहुत करोर-करोर बदाई हो UNR Online.com की सफलता के बाद हमने एक नया प्रयास किया है एक साल बाद हमने एक मोबाइल अप्लिकेशन बनाई है जिसका नाम है उलासनगर जहां पर आप उलासनगर से business directory जिसे कहते हैं आप उलासनगर से किसी भी business को, organization को, educational institutes को easily access कर सकते हैं आप phone लगा सकते हैं, catalog images देख सकते हैं, उनकी timing देख सकते हैं एक website जितनी चीज हर किसी के लिए इस application में available है उसके अलावा इस application में आपको उलासनगर की local news मिलेगी अगर कोई उलासनगर से बाहर रहता है या किसी कारणवश news नहीं देख पा रहा है तो उस application में 24 गंटे उलासनगर की news देख सकता है इसके अलावा हमने कोशिश किये हैं इस entertainment section डालने की जहां पर उलासनगर के live shows चलेंगे सिंधी entertainment चलेगी, devotional entertainment चलेगी हमने देखा उलासनगर में बहुत सारी camps लगती है लेकिन इन camps की list कहीं पर available नहीं है तो एक छोटी सी कोशिश को देखते हुए हमने इसे भी application में डाला है application में आपको उलासनगर में जितने भी events और medical camps चल रही है NGOs द्वारा उनको लाने की कोशिश की है और इसी के साथ साथ हमने एक और component डाला है जिसका नामे deals and offers उलासनगर में आजकल जमाना चलता है लोग coupons पे चल रहे हैं उलासनगर में जितने भी दुकान है वो deals अपनी रख सकते हैं इस application में कोई कुछ अपनी offers दे सकते हैं बस इसी कोशिश के साथ हम चल रहे हैं कि उलासनगर में इसे बड़ा ही simple तरीका है जैसे आप WhatsApp डाउनलोड करते हो या कोई भी mobile की application डाउनलोड करते हो आप प्ले स्टोर पर जाके आपको सिर्फ सर्च करना है उलासनगर हमने नाम ही इस application का उलासनगर रखा है जैसे simple से simple तरीके से आपको यह application मिल जाए उलासनगर एक स्तित मयूर क्रिकेट क्लब दुआरा तानाजी नगर में बंडारे का आउजन किया गया जहां साई बाबा के दर्शन लेने पहुचे युवानेता ओमी कलानी और समाज सेवक सुमिक चक्र बरती भी तुला पाल कितु मिर्वीन तुला खांदया बर गे ये ना तुला पाल कितु मिर्वीन साई बाबा में शिर डिला पाई चालत ये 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 NCP पार्टी के जर्नल सेकेटरी मोनू सिद्धिकी जी का जनम दिन बड़े ही दूमधाम से मनाया गया युवानेता ओमी कलानी और सुमित चक्र बरती भी उन्हें जनम दिन की बदाया देने पहुचे आमदार जोती पपु कालानी और जनादेश की पूरी टीम की और से उन्हें जनम दिन की हार्दिक सुबेक्षा आपि बर्दे चू यू आए बार बार दिल ये काए तूझे अजारों सावजे सिंधी फ्लेम सन ओफ सिंधी उलास नगत तीन स्तित अशो कणिल मल्टी प्लेक्स में सफलता पूरक चल रही है जहां डेली आट बजे का शो है साई काली राम जी भी ये मूवी देखने पहुचे आईए उन सुनते हैं क्या है उनका कहना इस मूवी को लेकर साई पर्मान साहीब जी साईकाली राम साब जी सजा डरबारद प्रिन्स साईकाली राम साब जी नसाव गुजरिल Sindhu आशिरवाद हमेश्य है इनन जो को हिम्मता जो हत्थू उन्दो आए हमेश्य रहूंदो आए अज जो भी इनन नहिमता जो अत्व रख्यों है मां पेंजे कलाकारंज लाए तमां का बशब्द आशिरवाद जरू चाहिने सु सबिन ना पेंगो मुझे तरसा सबिन के जै वसरन कोट जै पारुशा जै जुलिलाल अज ये दावरा में जितिया सांजी सिंधी बोली नियोंनी खतम थी दीती वजे परी दाड़ी तकलीफ है जे दौरा मासा सबे सिंधी गुद्री रहा हूं सो तवाँ सब ही प्यारा असान जो प्यारो दीपक वाटवानी है उनने जो ग्रूप असान जा मिस्टर पारवानी सबनी गजी करे गजी की मुहिम चालू कहिया हर साल डेट साल बीस साल एक सिंधी पिक पिक्चर में एकड़ो सरनो मैसेज हुझे तो यह सोने पे सोहागा आए यह एकरी रिवोलेशनरी सिंधी पिक्चर रास्तनाव संधी डाड़ी प्यारी पिक्चर आमा चाहिन हम ता हरकोई प्रेमी अची करी है पिक्चर जरूर डिसे एनन तरीके सां यह एकड़ो माध्यमा संधी बोलती है कि अगयाँ खने मांजें संगना हैं ... जरूरी ना है ता घर में छेन पहला है व्यूं बश्याय संधी गलान जरूर अच्छन खपे ठीड़ो गिक्ट में पिक्ट है ईसाफ सिंधी का एक सावना सींधी और दो जावना है सिंधी को टरी जए संटा भूशा साइब कीजे पुस्पता सहितना साइब कीजे अच्छी बात है कि अच्छी बात है कि सिंधी पिक्टर आजकल सब लोग बहुती लगन से निकालने है हमारे सिंधी कल्चर को सिंधी कौम को हिम्थाने के लिए सिंधी लेंग्वेज जैसे कुछ सिंधी बोलते हैं सिंधी मैं ही गैलान खपे, सिंधी समझन खपे, सिंधी आई हूँ इस इन जाई असा अलाद आई शेरन जी अलाद आई तो जे तो थी सके असा सिंदी बोले के हम थाई तो अनन में असा है दीपक सजी टीम ताड़ी मेनत करें ये सिंदी पिक्चर ठाईया सनाफ सिंदी सिंदी चमत कारा करे सकना है असा में असा है मता है जुलेलाल साहीं जी या संतन दरेशन जी वसन गोटे जी पारुशा जी दो आए अमेशो हुआ दो आती नी रहन दी ये सिंदी पिक्चर कड़ी करें सिंदीन के इंटर्टेन्मेंट भी करना रहन दा उननके तुरी समझानी सिंदी बोली वद्धान जेला है सिंदी को लिका बोली कायम रखन जेला है सिंदे तकायम रखन जेला है महासमनी के वादा ही दीन दूम सजी टीम के अक्ते भी सुटी सुटी फिल्मू कड़ी करें सिंदीन जो शान उचो कंदा है वुलास मेंगब पांस स्टेट सेक्शन उन्ता लिस में साहिबाबा मंदिर का स्थापना दिवस मनाया गया आए देखते स्टेट सेक्शन 49 साहिबाबा मंदिर में यहां हम लोग साहिबाबा के स्थापना दिवस पे खड़े हैं मैं साहिबाबा को यही प्राथना करेंगे हम पूरे बाचनमबर के उपर और पूरे शहर के उपर हमेशे किलपा भड़े रहे और यह काफी प्रचलित मंदिर है जहां जो भी इच्छा लेकिया आता है उनकी वो पनुकामना मुराद पक्का पूरी होएगी इसके लिए मैं आज सभी को यही कहूंगा कि आज के स्थापना दिवस्के आप घर में बैटे हैं तो यहां आके बाबा का आशिरवाद लेने उलास नगर स्तित सी ब्लॉक परिसर में छे साल पूरे होने के उपलक्ष में लाइफ केर हॉस्पिटल द्वारा फ्री मेडिकल चेक अप कैम का आयोजन किया गया जा कही सारे लोगों ने इसका लाब उठाया मैं डॉक्टर मुहमर्शाब बोदिन लाइफ के और हॉस्पिटल सी ब्लॉक पूलास नगर नियर साहड हिसन से मेरा हॉस्पिटल आज 6 साल से कंटिन्यू यहां पे पब्लिक सिवा देते आ रही है जिसमें अपने हॉस्पिटल में मल्टी एस्पिश्य हॉस्पिटल है जिसमें हर परकार का टीटमेंट होता है और कम खर्चे में अच्छे से टीटमेंट होता है और आज 6 साल कंपलीट हो गया उसके आउसर पे हमने फिरी मेडिकल चेक अप रखे है जिसमें कम उबेस एक 12- पंद्रह सा पेशेंट है अभी भी लाइन लगी वी है जिसमें हम सबको एलाज करके फिरी में दावाईयां दे रहें जिसमें डॉक्टर आये हुए सारी अर्थोवेटिक डॉक्टर है कान के डॉक्टर है कान ना कर गले के डॉक्टर है और एम्री मेडिसीन है चेस्ट पीजि और आगे भी ऑई-सी अगर चल्दी रहेगी हमारी हस्पिटल तहीं हमेशा हर साल हर महिने में पबलिक को सिवाय करते रहेंगे उलास नगज तीन स्थिच साई सादूराम साहिब दरबार में साही साधूराम साहीब वो साही मनशाराम साहीब जी का वर्सी उस्तो शिर्दापूरक मनाया गया साही साहीब शाही जी को अर्षी आरें साधूराम साधूराम सेमने जाती है बाइसाब फोरा प्रोग्राम करते हैं और हम पुरे लोग को सथा है और अडंचाथ को बुलाबा हुटा है और हम भी आते हैं, बहुत ही प्यारा बारा होता है, और यहां बोज़र वगर भी होता है, मैं उनको धन्यवाद देना है। सबनी संटन आम शुकुर को जा रहाया, संत्ता आया, संस्ता आया, सत्संग करे वया, ट्योडी साइंकाली राम सायब जन्भी सत्संग करे वया, डाड़ो दूम मचाया है। दिन बदिन शहर में पानी की समस्या बढ़ते जा रही है इसी को देखते हुए पैनल क्रमांग 17 आजाद नगर परिसर में नगर सेवी का लक्षमी सुरेंदर सिंग द्वारा बोर्वेल का उद्गाटन किया गया आज रबाकर मांग 17 गरीब नगर में नवीन बोर्वेल का उद्गाटन हुआ पानी की समस्या को देखते हुए हमने ऐसा निश्य किया है कि अपने वार्ड में हर एक चौराय पर एक बोर्वेल होना चाहिए जिससे अपनी पानी की जो कमी है वो दूर की जा सक है क्योंकि अभी पानी बरसात कम होने की वज़ा से पानी की कटवती जो है दिन प्रत दिन बढ़ती जा रही है जिसको देखते हुए अपने हम रावासियों को बोर्वेल के माध्यम से ताकि उनके घर का बतन का काम, कप्रा दोने का काम, नहाने का काम इसके द्वारा आसानी से हो सकता है दिखते हों, हमने गांधी नगर में तीन गॉर्वेल लगाए, एक गरीब नगर में समाजमंदिर के पास, सिवसेना साखा के पास गांधी नगर, और दूसरा जो है, ओमाप के घर के पास कल सुबह बॉर्वेल का उध्याटन हो जाएगा, वह भी चालो हो जाएगा, और इसलि तो बस आज के लिए इतना ही फिर मिलते हैं अगले एपिजोड में जनादेश की पूली टीम की और से मैं लेती हूं विदा धन्यवाद दली गली शहर शहर अब जाना देश विदेश आपकी आवाज है आपका ही आदेश जनादेश आपकी आवाज जनादेश आपकी आवाज झाल